हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का Dayal Study पे हार्दिक स्वागत है। और आज अब हम लेके आए हैं मध्य प्रदेश पुलिस के बारे में। इसका नोटिफिकेशन आपका फरवरी मार्च में ही आ गया था और यहाँ तक था कि टेंटेटिव डेट बताया गया था एग्ज़ाम कराने का मार्च अप्रैल में, लेकिन कोरोना की दूसरी लहर से आप सभी लोग जानते होंगे कि सब कुछ बंद करना पड़ा, जिससे एग्ज़ाम नहीं हो पाया। और अब थोड़ी कम केसेस हुए हैं, जहाँ तक पता है कि हमें 24 July को मध्य प्रदेश पीएससी जैसा बोला जाता है, एमपी पीएससी, उसका एग्ज़ाम डेट आ गया है। प्री का होगा 24 July से, उसके 10 या 20 दिन बाद आप मानिए कि अगस्त, 10 अगस्त या आपका 20 अगस्त के बाद आपका मध्य प्रदेश पुलिस का एग्ज़ाम होने की पूरी संभावना है। और इस थोड़ा वैकेंसी भी औरों के कंपेयर में देखा जाए तो अच्छी दी गया है, 4000। हालांकि सुनने में आ रहा है सूत्रों से कि वैकेंसी बढ़ाई गई है, 4000 से भी ऊपर किया गया है। और कितना किया गया है तो अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने के बाद ही पता चलेगा। और आप सभी जानते हैं कि <clears throat> क्या आता है क्या नहीं है। syllabus हम डाउनलोड किया है, आप भी एम पी ई बी के, एम पी पी ई बी के होम पेज पे या वेबसाइट पे जाके आप syllabus देख सकते हैं क्या क्या आया है। और हम इसे कोई बेसिक से आपको नहीं बताएंगे क्या क्या आता है, आपको प्रीवियस ईयर पेपर कराएंगे हम, मैथ, रीजनिंग, साइंस, इन सब का और जीके का भी, तो आप उससे अंदाज़ा लगा लेंगे कि क्या आता है क्या नहीं आता है। और जहाँ जहाँ जो भी क्वेश्चन आएगा उसका हम बेसिक भी बताने की कोशिश करेंगे और पूरा आप सभी का सहयोग रहेगा तो सब कुछ अच्छा ही होगा। थोड़ा पहले हम लिख लिए हैं, देखिए ये वाला चार्ट जो आपका मैथ आएगा वो क्या क्या syllabus है उसका। तो मैथ में आप देख लीजिए रूट जिसे हिंदी में बोला जाता है, रूट जिसका वो स्क्वायर रूट निकालना पड़ता है, ये आप समझ रहे हैं। जैसे कहीं कहीं फोर दे दिया तो ये रूट वाला क्वेश्चन ही है, इसका टू आएगा। इस टाइप के क्वेश्चन दिया है, syllabus जो दिया है वही आपको हम बताते हैं। रूट आएगा, इसके बाद एवरेज आएगा जैसे हिंदी में औसत बोला जा रहा है, इसके बाद परसेंटेज आएगा जैसे प्रतिशत हिंदी में कहा जाता है, इसके बाद प्रॉफिट लॉस, प्रॉफिट लॉस लाभ हानि जिसे बोला जाता है, इसके बाद रेशियो प्रोपोर्शन। और हाँ, रेशियो प्रोपोर्शन के हम बेसिक क्लास लगा दिए हैं और आपको बिल्कुल जीरो लेवल से बेसिक बताए हैं। आप वो क्लास जाके प्लेलिस्ट में जाके Dayal Study जैसे ही सर्च मारेंगे तो पहला ऑप्शन होम आएगा, इसके बाद आपका वीडियोस आएगा, वीडियोस के बाद आपका थर्ड नंबर पे आएगा प्लेलिस्ट। प्लेलिस्ट के अंदर आप जाएंगे तो शॉर्ट ट्रिक की प्लेलिस्ट पड़ी हुई है और मैथ का भी पड़ा हुआ है बेसिक टू हाई लेवल, और जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो भी कराए हैं।
तो अभी तक जितने प्रीवियस ईयर हुए हैं शायद वो R R B N T P C और ग्रुप डी के कराए गए हैं आपको, और मध्य प्रदेश पुलिस का भी हम कराने वाले हैं तो उसका भी प्ले लिस्ट बनेगा, आप देखिएगा। तो रेशियो प्रोपोर्शन का आप जरूर बेसिक देख लीजिएगा और फिर उसके बाद क्वेश्चन करिएगा तो काफ़ी सहूलियत होगी आपको। देखिए रेशियो प्रोपोर्शन के बाद आगे दिया है क्लॉक, जिसे घड़ी बोला जाता है। तो घड़ी तो कई लोग बोलते हैं कि ये syllabus रीजनिंग का है या मैथ का है, तो इससे हमें कोई लेना देना नहीं है, घड़ी बनना चाहिए जो एग्जाम में आता है, बस यही है। और डीआई है जो हमारा पाई चार्ट के बेस पे बोला गया है, हालांकि यहाँ जो भी एग्जाम में आया होगा जो तो वहाँ से पता चले जाएगा किस टाइप का डीआई आया है, और डीआई वहाँ से हम देख लेंगे। इसके बाद लॉगरिथमिक यानी लॉग के बारे में भी कुछ जानना चाह रहा है तो ये जितनी प्रॉपर्टी है वो देख लेंगे हम लोग लॉग के बारे में कि लॉग में कौन कौन सी प्रॉपर्टी है और क्या क्या आ सकता है। प्रीवियस ईयर पेपर कराएंगे तो वहाँ भी लॉग के क्वेश्चन मिलेंगे ही, यदि syllabus में है तो। पहले जब हुआ होगा तो यदि उस समय लॉग का यदि syllabus में लॉग रहा होगा तो जरूर क्वेश्चन आया होगा, तो लॉग के बारे में भी हम देख लेंगे। इसके बाद पी एंड सी आ जाता है, परमुटेट परमुटेशन एंड कम्बिनेशन, इसका पूरा नाम है पी एंड सी का। देखिए आप सभी जब टेंथ ट्वेल्थ पढ़े होंगे तो टेंथ में भी आया गया होगा शायद ये तो, कि कोई भी लोग हैं उसमें से कुछ लोगों को व्यवस्थित करना है, यानी किस क्रम में बैठाना है या किस क्रम में सजाना है, और कुछ गेंदें दी हुई हैं उसमें से कुछ निकालना है, ये सब पी एंड सी में ही आते हैं, परमुटेशन एंड कम्बिनेशन में। इसके बाद लाइन चार्ट आपसे पूछा होगा और टेबुलेशन के फॉर्म में यानी टेबल के फॉर्म में दिया होगा, ये सब पाई चार्ट डीआई में भी आ जाएगा, डीआई डाटा इंटरप्रिटेशन होता है। इसके बाद टाइम एंड वर्क हो जाता है आपका। देखिए अर्थमेटिक का ज़बरदस्त टॉपिक है टाइम एंड वर्क, कोई भी एग्जाम देख लीजिए वहाँ पे ज़रूर टाइम एंड वर्क आता है। इसके बाद आपका टाइम एंड डिस्टेंस आ जाता है, ये भी अर्थमेटिक का ही पोर्शन है, टाइम एंड डिस्टेंस। इसके बाद सरफेस एंड वॉल्यूम पूछा है, area, surface volume, surface and volume area, यानी ये आपका two D three D three D की बात करेगा। जब भी कोई भी चीज़ का वॉल्यूम की बात किया जाए तो आप समझ लीजिएगा कि यहाँ पे थ्री डी की बात किया जा रहा है, और जब भी एरिया की बात किया जाएगा या पेरीमीटर की बात किया जाएगा तो शायद टू डी भी हो सकता है और थ्री डी भी हो सकता है, क्योंकि एरिया और पेरीमीटर टू डी का भी होता है और थ्री डी का भी होता है। और जहाँ पे वॉल्यूम की बात किया जाएगा तो आप समझ लीजिएगा कि थ्री डी होगा तभी वॉल्यूम निकाला जा सकता है। और आपका हाइट एंड डिस्टेंस दिया है, ये भी एडवांस का ही पोर्शन आ जाएगा, हाइट एंड डिस्टेंस। इसके बाद लास्ट आपका टॉपिक है S I and C I, S I and C I, simple interest and compound interest होता है, ये देखिएगा। ये सब आप देख लीजिएगा, नोट कर लीजिए syllabus, जो भी तैयारी करने वाले लोग हैं, क्या क्या आता है क्या नहीं आता है। देखिए वैकेंसी बहुत दिनों बाद आई है और एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, जो भी लोग तैयार बैठे हैं वैकेंसी के उम्मीद में और जो तैयारी नहीं करना चाहते हैं, फॉर्मेलिटी के लिए एग्ज़ाम फॉर्म भर दिए हैं तो उनके लिए तो बात कोई बात ही नहीं है, उनके लिए कोई बात ही नहीं है। और बेरोज़गारी की समस्या कितनी चरम पे है, आप अगल बगल लोगों को देख करके महसूस कर सकते हैं कि इस समय जॉब क्राइसिस कितने हैं। और यदि आप एग्ज़ाम देंगे और एग्ज़ाम में सौ परसेंट प्रिपरेशन करके जाएंगे और ईमानदारी से किए होंगे तो आप ज़रूर सफल होंगे। और सफल वही नहीं होता है जो कहीं ना कहीं अपने अंदर या प्रिपरेशन में लोचा किया होगा, यानी कुछ गड़बड़ी किया होगा, तभी उसका सिलेक्शन नहीं होगा। यदि जो हंड्रेड परसेंट दिया होगा और ईमानदारी से दिया होगा, रेगुलर दिया होगा, तो ज़रूर सफल होगा। देखिए, असफलता से नहीं घबराना है। आपको एक मोटिवेशनल वीडियो भी हम डाले हैं, शायद आप देखिएगा, छः सात मिनट की है। असफलता में ही सफलता है, आप सभी जानते हैं, और असफलता में ही सफलता है। तो असफलता के आगे का अ आपको हटाना है, सफल बनना है, तो उसके लिए आपको डेली कुछ ना कुछ अर्न पढ़ना करना पड़ेगा, नॉलेज आपको गेन करना पड़ेगा। और वो नॉलेज कहाँ से गेन करते हैं आपके ऊपर है। आप बुक से करते हैं, इंटरनेट के माध्यम से करते हैं, या और सहूलियत चाहते हैं तो किसी यूट्यूब चैनल से गेन करना चाहते हैं आप नॉलेज, इसी से आप आगे बढ़ेंगे और आप एक दिन आपके पास इतना नॉलेज होगा कि आप कोई भी एग्ज़ाम क्रैक कर सकेंगे। तो ये सब करने के लिए आपको कुछ ना कुछ डेली पढ़ना होगा। और चलिए हम आपको बता देते हैं कि सब लोग जानने के लिए इच्छुक होंगे कि कौन-कौन सा पोर्शन कितने कितने marks का आएगा। तो मध्य प्रदेश पुलिस वाले आप लोग ध्यान दे लें, MP POLICE वाले, syllabus में क्या-क्या है, क्या-क्या आएगा। देखिए, syllabus जानने से पहले आप लोग ये जान लें कि इसका सिलेक्शन कैसे होगा। सिलेक्शन के लिए दो पैरामीटर डिसाइड किया गया है जहाँ तक है मध्य प्रदेश शासन के द्वारा। पहली पैरामीटर है कि इसका एग्ज़ाम एम पी पी ई बी लेगा, यानी Madhya Pradesh professional examination board, जिसे व्यापम भी बोला जाता था, वही है। और इसका दो कैटेगरी में एग्ज़ाम होगा। पहला कैटेगरी आपका रिटन होगा जिसमें सौ marks आएंगे। सौ marks में जो भी मेरिट बनेगा उनको सेकंड राउंड में भेजाएगा। और सेकंड राउंड में क्या होगा आपका पीईटी और पीएमटी होगा। देखिए पीएमटी सोच कर आप लोग घबराइए मत, पीएमटी क्या है। पीईटी आपका हो जाएगा फिजिकल, फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट, यानी आपसे जो भी दौड़ धूप लंबी दूरी ये सब होता है वो इसमें किया जाएगा पीईटी में। और एक होता है पीएमटी जो हम अभी बोले हैं, तो उसका नाम होता है फिजिकल मेंटल, मेंटल टेस्ट, यानी आपको दिमागी तौर पर आपको देखा जाएगा कि आप कोई भी स्ट्रेस कितना हैंडल कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। कुछ आपसे दिया जाएगा, कुछ क्वेश्चन टाइप में आपसे देखा जाएगा कि उस समय आपका क्विक रिस्पांस क्या रहता है, मतलब आपकी मेंटल एबिलिटी कितनी है, ये पीएमटी होता है।
फिजिकल मेंटल एबिलिटी जिसे बोलता है वो है पीएमटी, ये आपका देखना चाहते हैं वो। तो ये तो स्टेज टू की बात है, यानी आप पहला स्टेज क्लियर करेंगे तभी आप दूसरा स्टेज में पहुंचेंगे। तो इस पर आपको अभी फोकस नहीं करना है, फालतू का टेंशन या बोझ आपको नहीं बढ़ाना है अपने ऊपर। ये सब प्राइमरी बातें नहीं है। यदि आप प्राइमरी बातें देखना चाहते हैं तो आपको प्राइमरी बारे बातें यदि आप जानना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले पहला एग्जाम जिसे पेपर वन बोला जा रहा है उसे क्लियर करना होगा। और चलिए आपको हम ये बताने वाले थे कि कौन-कौन सा पोर्शन कितने marks का आता है। तो देखिए सबसे मेजर पोर्शन इसमें खेल करेगा जो सिलेक्शन में की पॉइंट रहेगा वो रीजनिंग रहेगा, क्योंकि रीजनिंग 40 marks की आ रही है, यानी 100 में से समझिए 40% तो आपकी रीजनिंग आ जा रही है। इसके बाद आपका जीके आ जाता है, जीके जिसे जनरल नॉलेज बोलते हैं, तो जीके आपका 30 marks का आ रहा है। कितने marks का? 30 marks का। और जीके में भी आप ध्यान दीजिएगा कि जीके में सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश जीके ही पूछेगा, आपको पूरा इंडिया लेवल का जीके ज़्यादा से ज़्यादा नहीं पूछेगा। हालांकि कुछ इंडिया लेवल का भी जीके होंगे और इसमें करंट अफेयर भी इंक्लूडेड होगा, साइंस नहीं रहेगा, आपका जियोग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटिक ये सब इसमें इंक्लूड रहेंगे। इसके बाद आपका आ जाता है तीसरा नंबर मैथ। मैथ आपका ट्वेंटी marks है। तो देखिए देखिए सिलेक्शन के लिए एक एक marks बहुत ज़रूरी है। आप एक एक marks से ही आगे बढ़ेंगे तो ये ना सोचे कि मैथ कम आ रहा है, ट्वेंटी marks बहुत होता है। पॉइंट पॉइंट marks से लोग पीछे हो जाते हैं, point seven point two marks से, तो एक marks तो बहुत बड़ी बात हो गई। इसके बाद आपका आ जाता है थर्ड साइंस। थर्ड आपको आ जाता है साइंस, जिसे विज्ञान बोला जाता है। इसके अंदर आपको फिजिक्स आ जाएगा, केमिस्ट्री आ जाएगा, बायोलॉजी आ जाएगा, और ये मात्र और मात्र दस marks का आएगा आपका। साइंस आपका दस marks का आएगा, और इन सबको आप यदि टोटल करेंगे तो आपका सौ marks आ जाएगा। और यही सौ marks आपका क्या है, प्री है, जिसे पेपर वन बोला जाता है। यही है सौ marks, टोटल आपका सौ marks आ जाता है, और यही टोटल आपका पेपर वन बोला जाता है जिसको पेपर वन। तो आप पेपर वन क्वालिफाई करेंगे तभी आप पेपर टू में पहुंचेंगे। और पेपर टू कोई मुश्किल काम नहीं है, पेपर वन ही मुश्किल काम है। यदि पेपर वन आप क्वालिफाई कर लिए तो पेपर टू तो क्वालिफाई कर ही जाएंगे। तो ये आपका था देखिए रीजनिंग चालीस marks का, जीपे जीके तीस marks का, और मैथ जो है वो बीस marks का, यानी बीस नंबर का बीस क्वेश्चन रहेंगे, एक एक नंबर का एक एक। और हाँ, एक बात और आपको बता दें, भूल ही गए थे हम, कि सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पे no negative marking, no negative marking, यानी आप कोई भी क्वेश्चन गलत भी करते हैं तो आपके ऊपर कोई पेनल्टी, मार्क्स का कोई पेनल्टी नहीं लगेगा। यानी आप सौ में सौ सभी लोग करेंगे, इसका मतलब नो निगेटिव मार्किंग का मतलब सौ में सौ करना है आपको, निगेटिव से नहीं घबराना है। कोई ये रेलवे बैंक का एग्ज़ाम नहीं है, मध्य प्रदेश प्रोफेशनल एग्ज़ाम है और मध्य प्रदेश का लेवल ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा नहीं है। आप यदि तैयारी अच्छे से किए होंगे और एग्ज़ाम की कर रहे होंगे, जैसे होगा एसएससी बैंक हो गया, तो उनके कंपेयर में काफ़ी सरल क्वेश्चन आते हैं। मध्य प्रदेश MP POLICE जो मध्य प्रदेश एग्ज़ाम कराती है, एम पी पी बी जिसे हम बोल रहे हैं, तो निगेटिव मार्किंग नहीं है, सौ मार्क्स ये है। और क्या-क्या एग्ज़ाम में आता है ये तो सब हम आपको दिखाएंगे प्रीवियस ईयर पेपर जो कराएंगे तो, कि क्या-क्या आता है क्या नहीं आता है, पेपर से ही पता चलेगा। और उस समय हम आपको थ्योरी भी बताएंगे, जो जो क्वेश्चन जिस जिस टाइप के आएंगे उस समय हम उसका थ्योरी भी आपको कराएंगे, तो आप निश्चित रहें। और जो जो नए लड़के हैं जो अभी पुलिस MP POLICE का फॉर्म भरा है और तैयारी करना चाह रहा है, वो उन्हें बता दें कि तैयारी यहाँ पे प्रीवियस ईयर कराई जा रही है और उसके अनुसार आप अपने आप को जज करें कि आपकी क्या कमजोरी है, क्या ताकत है आपकी, जिसे स्ट्रेंथ वीकनेस बोला जाता है। और आपसे अच्छा आपकी कमजोरी और आपकी <clears throat> ताकत के बारे में और कोई नहीं जानता। आप एग्ज़ाम देंगे तो आपको ही पता होगा कि कौन सा पोर्शन हमारा अच्छा है, कौन सा ख़राब है, तो उस पर आप वर्क करें। जो अच्छा है उसे और अच्छा करने की कोशिश करें और जो ख़राब है उस पर और अच्छा मेहनत करें ताकि वो भी अच्छा हो पोर्शन आपका। तो ये था आपका छोटा सा मध्य प्रदेश पुलिस के बारे में वीडियो। हमें उम्मीद है कि आपको पूरा क्लियर हो गया होगा। यदि आप कुछ और जानना चाह रहे हैं तो इस वीडियो के कमेंट में आप ज़रूर पूछ सकते हैं कि क्या चाहिए, कुछ बातें क्या हमसे छूट गई वो आप पूछ सकते हैं, तो वहाँ पे आपको जल्द से जल्द बताया जाएगा कि क्या आपकी समस्या है, उसे समाधान किया जाएगा। तो यही था हम आपका MP POLICE का हम प्रीवियस ईयर पेपर अब स्टार्ट करते करेंगे। जो भी जितना भी पार्ट हो सकेगा उतना करेंगे। जो भी आया होगा प्रीवियस जब भी एग्जाम हुआ होगा, शायद 2016 में इससे पहले भर्ती हुई थी MP POLICE की, तो हम कराएंगे। चलिए धन्यवाद। और जो नए लोग हैं उन्हें चैनल बोल दें सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताएं कि मध्य प्रदेश पुलिस का हम एग्ज़ाम करा रहे हैं। चलिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।